इस वॉल्वो जो कि एक कार कमपनी हैं उसने एक समय पर एक ऐसे बड़े मोके को गवा दिया था जिसके जरीए वो करोडों रूपे कमा सकता था दरसल इबात है साल 1969 की जब वॉल्वो के इंजिरियर नीज बॉलीन ने 3.0 seat belt का invention किया उससे पहले तक सिर्फ 2.0 seat belt ही चलती थी जो कि हमारी lower body के लिए low protected थी लेकिन जब वॉल्वो ने इस 3.0 seat belt को बनाया तब उसका patent free रखा और सभी कार इंडस्ट्री को safety के लिए उसे free use करने की permission दे दी इसके बाद साल 1968 में जब यूएस government ने seat belt को compulsory कर दिया तो ये invention काफी ज़ादा popular थी